सभी को नमस्कार। मैं Indu Arya, सह आचार्य समाजशास्त्र। आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे दुर्खीम के सामाजिक तथ्यों के बारे में। इससे पूर्व वाले वीडियो में हम दुर्खीम ने जो सामाजिक तथ्यों के प्रकार बताए हैं, उनके बारे में डिस्कस कर चुके हैं। दो प्रकार के सामाजिक तथ्यों का दुर्खीम ने अध्ययन किया और बताया कि सामाजिक तथ्य दो प्रकार के होते हैं, सामान्य सामाजिक तथ्य और व्याधिकीय सामाजिक तथ्य। आज हम व्याधिकीय सामाजिक तथ्यों के बारे में डिस्कस करेंगे। सबसे पहले दुर्खीम ने जो तथ्यों की परिभाषा दी है, व्याधिकीय सामाजिक तथ्यों की, वह परिभाषा दुर्खीम के शब्दों में जो तथ्य समाज के मान्यता प्राप्त स्तर से भिन्न है, उन्हीं को व्याधिकीय सामाजिक तथ्य कहा जाता है। इसका अर्थ यह है कि जिन घटनाओं को समाज सामान्य दृष्टिकोण से नहीं देखता तथा जिनके घटित होने की कोई सामान्य दर नहीं होती, उन्हें व्याधिकीय सामाजिक तथ्य कहा जा सकता है। दुर्खीम ने तुलनात्मक आधार पर व्याधिकीय सामाजिक तथ्यों की प्रकृति को स्पष्ट करते हुए यह भी बताया कि सामान्य सामाजिक तथ्यों में जहाँ सामान्यता, सामाजिक स्वास्थ्य, उपयोगिता तथा संगठन के गुण होते हैं, वहीं व्याधिकीय सामाजिक तथ्य वे हैं जो समाज में किसी पीड़ा से उत्पन्न होते हैं। उदाहरण के लिए आत्महत्या एक सामान्य सामाजिक तथ्य हो सकती है, लेकिन समाज में विसंगति की दशा उत्पन्न होने पर यदि विसंगत आत्महत्याएँ होने लगें तो इन्हें व्याधिकीय सामाजिक तथ्य माना जाएगा। दुर्खीम का कथन है कि सामाजिक पीड़ा एक अचेतनता की दशा है जो व्याधिकीय होती है। इस प्रकार स्पष्ट होता है कि समाज को क्षति पहुंचाने वाली घटनाएं जिन सामाजिक तथ्यों को जन्म देती हैं, उन्हीं को दुर्खीम ने व्याधिकीय सामाजिक तथ्य कहा है। वास्तविकता यह है कि व्याधिकीय सामाजिक तथ्यों के बारे में दुर्खीम के विचार अधिक स्पष्ट नहीं है। इसका कारण यह है कि एक ओर दुर्खीम ने अपराध तथा आत्महत्या को सामान्य सामाजिक तथ्य के रूप में स्वीकार किया है, जबकि दूसरी ओर यह स्वीकार करते हैं कि समाज के मान्यता प्राप्त स्तर से भिन्न एवं समाज को क्षति पहुंचाने वाली घटनाएं व्याधिकीय सामाजिक तथ्य है। इस रूप में अपराध तथा आत्महत्या को भी व्याधिकीय सामाजिक तथ्य ही कहा जाना चाहिए था।
लेकिन फिर भी दुर्खीम ने इन दोनों को ही सामान्य सामाजिक तथ्य कहा है। अपराध को एक सामान्य तथ्य के रूप में दुर्खीम ने समझाया है। दुर्खीम ने सामान्य तथा व्याधिकीय सामाजिक तथ्यों की प्रकृति को स्पष्ट करने के लिए अपराध का रोचक उदाहरण देते हुए इसे एक सामान्य सामाजिक तथ्य कहा है। साधारणतया अपराध को एक व्याधिकीय सामाजिक तथ्य माना जाता है, लेकिन दुर्खीम ने अपनी व्याख्या के आधार पर बताया है कि अपराध में अनेक ऐसी विशेषताओं का समावेश है जिनके कारण इसे एक सामान्य सामाजिक तथ्य ही कहा जा सकता है। इसका सबसे पहला कारण जो दुर्खीम ने बताया है वह है अपराध की प्रकृति सार्वभौमिक है। दुनिया में कभी भी कोई समाज ऐसा नहीं रहा जिसमें किसी न किसी रूप में अपराध न पाए जाते हों। इसका तात्पर्य है कि अपराध में सामान्यता की विशेषता विद्यमान है, जो कि सामान्य सामाजिक तथ्यों की विशेषता मानी जाती है। दूसरा जो दृष्टिकोण दुर्खीम ने रखा है, उसमें दुर्खीम ने बताया है कि अपराध समाज के लिए उपयोगी भी है, क्योंकि यह सामाजिक जीवन की बुनियादी परिस्थितियों से जुड़ा रहा है। दूसरे शब्दों में हम यह कह सकते हैं कि समाज के नैतिक नियमों तथा कानूनों का उद्विकास अपराधी व्यवहारों के संदर्भ में ही हो सका है। दुर्खीम का कथन है कि जिस समाज में अपराध होते हैं, उस समाज की सामूहिक भावनाएँ काफ़ी लोचपूर्ण होती हैं और इसीलिए वहाँ व्यवहार के नए रूपों को आसानी से ग्रहण कर लिया जाता है। दुर्खीम ने यह स्पष्ट करने का प्रयत्न किया कि विचलन और प्रगति के बीच गहरा संबंध है। जब भी किसी समाज में विचलनकारी व्यवहार बढ़ते हैं, तब उनके समाधान के लिए जो प्रयत्न किए जाते हैं समाज के द्वारा, उनमें वह वे प्रयत्न सामाजिक प्रगति के कारण ही संभव हो पाते हैं। इसीलिए दुर्खीम ने लिखा है, एक स्वस्थ सामाजिक व्यवस्था के लिए अपराध आवश्यक है और इसी रूप में हम अपराध को एक सामान्य सामाजिक तथ्य के रूप में देख सकते हैं। इस प्रकार से दुर्खीम ने अपराध को समाज के लिए एक सामान्य सामाजिक तथ्य बताया है। आगे हम डिस्कस करते हैं सामाजिक तथ्यों के अध्ययन के नियम। किस प्रकार से हम सामाजिक तथ्यों का अध्ययन करें समाज में। दुर्खीम की यह दृढ़ मान्यता थी कि समाजशास्त्र की अध्ययन वस्तु सामाजिक तथ्य ही हो सकते हैं। इन सामाजिक तथ्यों का वैज्ञानिक विधि से अध्ययन करके ही हम समाजशास्त्र की प्रकृति को वैज्ञानिक बना सकते हैं।
इस संबंध में सबसे प्रमुख समस्या जो दुर्खीम के अनुसार है कि वे कौन से नियम हैं जिनके आधार पर समाजशास्त्रीय अध्ययन के लिए एक वैज्ञानिक पद्धति को विकसित किया जा सकता है और इसी कठिनाई को दूर करने के लिए दुर्खीम ने जो उनकी पुस्तक है समाजशास्त्रीय पद्धति के नियम, उसके दूसरे अध्याय में कुछ नियमों को प्रस्तुत किया है। ये नियम दुर्खीम की प्रत्यक्षवादी कार्य पद्धति का स्वरूप हैं। दुर्खीम ने बताया कि समाजशास्त्र के अध्ययनकर्ता या अध्येता द्वारा किए जाने वाले शोध कार्य अनिवार्य रूप से इन नियमों को ध्यान में रख कर किए जाने चाहिए। जो नियम हैं वो दुर्खीम ने इस प्रकार से प्रस्तुत किए हैं। सबसे पहला, सामाजिक तथ्यों पर वस्तु के रूप में विचार किया जाना चाहिए। दुर्खीम ने बताया कि समाजशास्त्र में हम सामाजिक तथ्यों का अध्ययन करते हैं, लेकिन सामाजिक घटनाएँ समाज में इतने अव्यवस्थित रूप में विद्यमान होती हैं कि इन घटनाओं के आधार पर सामाजिक तथ्यों का विश्लेषण करने में हमें बहुत सावधानी की आवश्यकता होती है। साधारणतया जब हम कोई समाजशास्त्रीय अध्ययन करते हैं तो हम अपने विचारों और भावनाओं के आधार पर ही घटनाओं के बीच एक विशेष संबंध स्थापित कर लेते हैं। यह पद्धति त्रुटिपूर्ण है क्योंकि व्यक्ति के जो अपने विचार होते हैं वो अध्ययन में सम्मिलित नहीं होने चाहिए। सामाजिक घटनाओं का वैज्ञानिक अध्ययन तभी किया जा सकता है जब हम सामाजिक तथ्यों को ठीक उसी प्रकार एक वस्तु के रूप में देखें, जिस प्रकार प्राकृतिक विज्ञानों में प्राकृतिक तथ्यों को वस्तुनिष्ठ रूप में देखा जाता है। इसका तात्पर्य यह है कि हम सामाजिक तथ्यों को केवल एक विचार अथवा अवधारणा ना मानकर एक ऐसी वस्तु के रूप में देखें जिसका बाहरी रूप से अवलोकन किया जा सकता हो और इसी अवलोकन के आधार पर उसकी व्याख्या और तुलना की जानी चाहिए। एक वस्तु केवल वही होती है जिसे निरीक्षण और प्रयोग के द्वारा हम वास्तविक रूप में समझ सकें और उसे संबंधित आंकड़े प्राप्त कर सकें। किसी भी वस्तु को हम अपने अनुमान या किसी पूर्व धारणा के आधार पर स्पष्ट नहीं कर सकते। दुर्खीम ने अपने पूर्ववर्ती विचारकों की आलोचना करते हुए कहा कि ऐसे सभी विचारकों ने सामाजिक तथ्यों का विश्लेषण केवल वैचारिक आधार पर प्रस्तुत किया है, जबकि उन्हें यथार्थता के से संबंधित वैज्ञानिक विश्लेषण प्रस्तुत करना चाहिए। दुर्खीम ने यह भी स्वीकार किया कि सामाजिक तथ्य भौतिक तथ्यों की तरह पूर्णतः मूर्त नहीं होते, लेकिन इससे सामाजिक तथ्यों का वैज्ञानिक अध्ययन करने में कोई भी बाधा उत्पन्न नहीं होती है। उन्होंने श्रम विभाजन तथा आत्महत्या से संबंधित अध्ययन करके अपने इस कथन को प्रमाणित कर दिया कि सामाजिक तथ्यों का वस्तु के रूप में अध्ययन करके कहीं भी अधिक सही आंकड़े एकत्रित किए जा सकते हैं। इस प्रकार जब हम सामाजिक तथ्यों को एक वस्तु समझकर अध्ययन करते हैं तो दुर्खीम के अनुसार हम वैज्ञानिक पद्धति के अनुसार अध्ययन कर रहे हैं।